नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस प्रकृती ने हमें बनस्पतियों के रूप में बहुत ही ज़्यादा लापदायक दवाईयां दिये ये दवाईयां हमें बहुत सारे रोगों में फायदा पहुँचाती है किन्तु मनुष्य अपने दुरुपयोग करने की प्रवरत्ति के कारण इन लाबदायक दवाईयों का उपयोग कम और व्याशन के रूप में इनका दुरुपयोग जादा करता है इसी प्रकर की दवाईये दोस्तो भांग जिसे प्राचीन समय से ही हमारे रिसी मुनी इस्तेमाल करते आ रहा हैं बहुत सारे मरीजों की मानसिक बिमारियों को दूर करने के लिए या और भी कई बिमारियों को दूर करने के लिए भांग की पत्तियों का सेवन किया जाता था लाकिन तु धीरे धीरे इनका दुरुपयोग नसे के रूप में किया जाने लगा और एक बहुत ही लाबदाएक ओजदी जो है व्यशन के रूप में दुरुपयोग के रूप में उसका यूज करने लगे है आजकल की पीड़ी। इसी भांग से दोस्तो होमेपती में एक दवा बनती है केनाविस इंडिका दोस्तों ये दवा बहुत ज़्यादा प्रहोशाली होती है मस्तिस्क संबंदी बिमारियों को दूर करने के लिए क्योंकि इसके जो लक्षन होते हैं ये बहुत सारे मरीजों में सीजोफरेनिया के मर केनाविस इंडिका को यूज करते हैं तो मैं जो लक्षन आपको बता रहा हूं इन्हें ध्यान से सुनियेगा क्योंकि यह लक्षन यदि आपको किसी मरीज में मिलते हैं तो चाहे उसकी बिमारी कोई भी हो यदि आप केनाविस इंडिका दबा देंगे तो उसको बहुत की फायदा मिलेगा इसके साथ-साथ वीडियो के लाश्ट में मैं आपको बताऊंगा कि यदि कोई भ्यक्ति भांग का बहुत ज्यादा दूर्पयोग करता है या उसे भांग का नसा करने की आदत पड़गे तो आप उसे किस प्रकार से उसके दूर्पयोग से मुक्त कर सकत है उससे आप किस प्रकार से उस ब्यक्ति को निकाल सकते हैं सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं केनाविस इंडिका के सिम्टम्स की तो जिस प्रकार से कोई ब्यक्ति भांग का सेवन करता है उसके सरीर में जो जो लक्षन उत्पन होते हैं उसी प्रकार के लक्षनों को भां जाविस इंडिका का जो मरीज होता है दोस्तों उसे समय, काल, परिस्तिती और जगर का बोध नहीं होता मतलब यदि वो चार कदम चलेगा तो उसे यसा लगेगा कि मैं कहीं सारा किलोमीटर चल करके आया हूँ यदि वो मान लिजे कि जमीन पर बेठा होगा तो उसे लगेगा कि मैं आसमान में उड़ रहा हूँ यदि वो अपने घर पर होगा तो उसे लगेगा मैं बाजार में हूँ या अपने सहर से बाहर हूँ समय उसे महसूस नहीं होगा यदि वो अभी भोजन करके उठा है तो वो आपसे कहेगा कि मुझे भोजन किये हुए चार-पांस दिन होगा है मुझे फिर से भोजन दो तो इस प्रकार न उसे समय का बोध होता है ना जगह का बोध होता है ना काल का बोध होता है ना परिष्टिति का बोध होता है दूसरा लक्षन दोस्तो केनाविस इंडिका का जो मरीज होता है वो हमेशा एक मानसिक भ्रहम में उल्जा हुआ रहता है मतलब उसके मस्तिस्क में तरह तरह के बिचार जो है लगातार हस्ते चले जाएगा यदि वो रो रहा है तो लगातार रोता चला जाएगा गा रहा है तो लगातार गाता चला जाएगा इस प्रकार से वो जिस भी परिस्तिती में उसी परिस्तिती में लगातार काम करता चाहेगा चाहे उस परिस्तिती के लिए जो जिम्मेदार त सबी लोगों में सबसे ज़्यादा ग्यानी या यदि महिला होगी तो अपने आपको बहुत ज़्यादा खुबसूरत समझेगी ऐसा लगेगा उसे कि मुझसे खुबसूरत इस दुनिया में कोई बैक्ती नहीं है मुझसे अमीर इस दुनिया में कोई बैक्ती नहीं है मैं पहा नहीं सुनों चुड़े लिया भूतों के हाथ मुं में होते हैं तो अपने में में महसूस होती जा रह सूरों Monate मिष्दा न拜拜 लम्बें यहां इत pew सा में 20 लगाता ने रहते हैं इसी प्रकार से बोलने के मामले में भी केनविस-िंडिका के मरीज में एक विसेस्थाद आ जाती है, वो कोई बाक्य सुरू Chief सुरूर करता है तो उस बाक्यों को कर पाता है, बाक ही बोलते-बोलते ही बीच में भूल जाता है, कि वो क्या बूलने जा रहा है, अब देखें इस प्रकार के लेक्षन आपको बहुत सारी बीमारीों में मरीजों में मिलेंगे मरीज जी साथ बोलेंगे, सर, हमारी बेसिये तो जो इस्मरन शक्ति है, याद दास्ति है, बहुत अच्छी है पर तो कोई बाग के बोलते-बोलते तो एक खास तरह के सिर्दद में भी केनाविस इंडिका दवा का यूज होता है लक्षन ये होते हैं कि बैक्ति को सिर्दद होता है और उसके साथ ये आभास होता है कि सर की जो खोपड़ी है वो खुल रही है बंद हो रही है खुल रही है बंद हो रही है तो इस प्रकार से ख इस गल है जो खोपड़ी है उसमें खुलना और बंधोना इस तरह के बार-बार सिम्टम्स मरीज को सिर्दत के साथ महसूस होते हैं वहाँ पर भी यदि केनाविस इंडिका देंगे तो तुरंती सिर्दत में आराम मिलता है और दोस्तों केनाविस इंडिका दवा को सुजाक ग बात्रूम में जलन होती है पेनिस में जलन होती है और इसके साथ साथ वह जो जलन होती है वह पीछे की तरफ महसूस होती है किड्नी तक जा रही है और जब दोस्तों बात्रूम के लिए जाता है तो प्राइवेट पार्ट में भी दर्द होता है तो यह सब लक्षन होते हैं सुजाक, गोनोरिया की प्रतम अवस्ता में और प्रतम अवस्ता में यूज करने के लिए केनावेस इंडिका दवा का यूज करते हैं बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं तो ध्यान रखें बीमारी कुछ भी हो बीमारी के नाम पर ना जाए पर ये यदि लक्षन मिलते हैं खासकर मानसिक लक्षन क्योंकि होमेपेटी में ऐसा माना जाता है कि यदि मानसिक लक्षन आपको मिल रहा है तो वो दवा सबसे अच्छा काम करेंगी तो बहुत सारी बीमारीों में ये मानसिक लक्षन यदि आपको मिलते हैं उन बीमारियों में केनावेस इंडिका दवा दीजे अभी बात करते हैं इसकी डोस की तो जनरली केनावेस इंडिका को 30 पोटिंसी में यूज़ करना चाहिए चार बुन सुबह दोफर और रात दिन में तीन बात कुछ समय तक देने के बाद जब आपको परिणामों में उत्स दूस प्रभाव को काटेंगे कैसे तो उसके लिए आपको भांग से बनने वाली यह जो सक्तिक्रत दवा है केनावेस इंडिका 30 पोटिंसी में डेली दिन में एक बार देना है सुबह के समय और रात के समय डेली एक बार नत सुबह में का 30 देना है तो भांग का जो दूस प काईवा का मदाट इंचा दिन में तीन बार 20-20 बून दीजिए आदे कप पाने में मिला कर साथ में केनावेस इंडिका दवा 30 पोटिंसी में सुबह दोबर रात दिन में तीन बार 4-4 बून दीजिए कुछ समय में भी व्यक्ति के अंदर भांग की प्रती जो है वित्रशना दवाई यूज करके मन चाहे परिणाम लेंगे और दोस्तों वीडियो के निशे कमेंट बाक्स में जरूर बताइए आपको कैसे रिजल्ट मिल रहे हैं उम्मीद करूँगा वीडियो आपको पसंद आएगा वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरू कीज चैनल को सब्सक्राइब करके जाएएगा आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद बंदे मातरा